आज की वीडियो में हम जानेंगे राष्टी रैफिल के बारे में और राष्टी रैफिल का चेप्टर पूरा आपको आसानी से समझ मां आजाए इसके लिए मैं आपको पांच पार्ट में बताऊंगा पहला पॉइंट आपका राष्टी रैफिल से जानकारी और सेगिंड soldier की dress और Indian Army के soldier की dress में अंतर fourth point आपका राश्टी रैफिल की salary यानि की allowances कितना मिलता है और fifth point आपका राश्टी रैफिल का eligibility और criteria जैन फ्रेंड्स मैं हूँ आपका साथ ही भूटपूर सैनिक मनो सिंग और आपका अपने YouTube चैनल X Army Soldier में सौगत है तो friends आज आज की वीडियो में आपको राश्टी रैफिल से पूरी अच्छी तरह आपको जानकारी दोंगा अपनी आसान बाजा में ताकि आपको पूरे 5 के 5 point क्लियर हो जाएं friends राश्टी रैफिल का गटन कैसे हुआ उसकी पूरी हिस्ट्री के लिए मैंने पहले एक वीडियो बनाई है जिन्होंने नीवत देखी है वो आई बटन पे वो लोग देख सकते हैं जिसमें कि आदिस ज्यादा जो उसके percentage होता वो inventory से आते हैं यानी कि पैदल जो सेना उसके सैनिक होते हैं और बाकी जो होते है वो कोर आज़िमेंट के होते हैं supporting troops में जैसे कि उसमें Army Medical Corps Army A.S.C. के Army Ordnance Corps के और आपके नर्सिंग स्टेंड तो होते ही होते हैं साथी समय एमी कूर के नुमाइंदे भी होते हैं तो चले जानेंगे राश्टी रैफल में इनका काम क्या होता है तो फ्रेंट्स की मैं आपको बताते रहता हूँ कि पराश्टी रैफल में जो में काम होता है अटेकिंग का तो उसमें इनफेंट्री सोल्जर का काम ज़दा होता है लेकिन यहां पर जो सपोर्टिंट डूप्स का भी काम बढ़ जाता है जैसे कि आपको साथ आपने कहीं जाना हो ऑपरिशन के लिए तो वहां पूरा आपकी पूरी एक टीम रहेगी जिसमें कि आपके पैदल सेना के जवान भी होंगे साथी उसमें एमसी के नर्सिंग असस्टेंट भी होंगे जो की आपको कोई हसा या किसी प्रकार की दुरगणणा के लिए अगर हो जाए आपके साथ में तो आपको फर्स्ट च 끝나 की कारवाज से लेके आपको मेडिकल होस्पिटल आपको आर्मी मेडिकल हास्पिटल ले जाने तक की पूरी जिम्मेदारी और जो उसका कारे वहों नर अर्र में एक ट्रूस जैसे एक यह कैसे दूसरी जाने के लिए जो ट्रांस्पोरटीशिंग करो होता संद्सें श्रारी के ड्रैवर्डर słu प्लास DC होते हैं ओर ड्रार को लेकर मैंने एक वीडियो बनवां का Emeril को एक लिए मिल जाएग है आप वहाँ से पूरा आर्मे में ड्राइवर कैसे बनते हैं क्या उसका स्लेक्षिन प्रोसेस होता है इंफेंट्री और कोर के ड्राइवर में क्या अंतर होता है पूरी जानकरी आपको वहाँ पे मिल जाएगी तो फ्रेंट्स आरार का जुब से गटन हुआ है तब से हम कह सकते हैं कि जेंड के में आतंगवाद का तक्रीबन खात्मा हो चुका है या उनको अंजाम पुचाने के लिए आरार है और आरार का क्या काम है या आपको बताने की जरूत नहीं है कि आप लोग देखते होंगे कि जेंड के में जो टेरिजम जो खतम हो रहा है तो उसका बहुत बारा कारण है कि राष्टी रहफल का वहाँ एक्टिव रूल और उनका जबरदस्थ काम करने का तरीका और उनका एक ऐसा ओपरिशन का तरीका कि जिसे नाना प्रकार के ओपरिशन चले हैं जैसे अब यह आली तो फ्रेंट्स यहाँ पर आपके दो पवाइंट्स क्लियर होगे टालराश्टी गोड़ी राश्टी आर्मी के सुलजर की जो ड्रेस में अंतर होता है आपने देखा होगा है कि इंडियन आर्मी में जो अपनी ड्रेस होती है वो दो टाइप की होती है एक होती है combat dress जिसको हम चितकवरा dress बोलते हैं और दूसरे होती है सर्वोलियम dress यानि जो olive green होती है हमारी आपने दिखागा olive green और दोनों में एक चीज़ common होती है कि दोनों में जो बटन्स होते हैं यह होते हैं आपके olive green कलर के चाहिए OG dress हो आपकी यानि कि जिसको हम सर्वोलियम dress बोलते हैं olive green या आपका combat dress हो यानि कि चितकवरा dress दोनों में जो बटन्स होते हैं वो होते हैं आपके olive green लेकिन अगर बात करूँ राष्टी रैफिल के जवान की तो यहाँ पर भी दो dress होते हैं combat dress प्लस आपकी ogita जिसको हम olive green कलर बोलते हैं यानि लेकिन यहाँ पर एक चीज़ चेंजमेंट हो जाता है कि जो यह buttons होते हैं यहाँ पर यह सब के RR के पूरे सब के black होते हैं और जो laniards होती हैं वो भी पूरी black होती है और साथी यहाँ पर जो शोल्डरी में होता है यहाँ पर रास्टी रैफल वो भी black color में होता है तो कहने का मतलब होता है कि इनका black pattern जदा होता है और रास्टी रैफल की main पैचान होती है जो उसका batch motto होता है धरनता और वीरता जिसमें कि आपने दो K47 और हमारा असुक चकर उसमें आपने देखा होगा तो friends यह था आपको ड्रेस से जानकारी अब आपके fourth point ड़ता हूँ कि आरार में आपको salary कितनी मिलती है friends आपको बताना चाहूँगा कि सेउन्ट पे कमिशन के बाद में जो उसमें counter insurgency area के जो allowance होता है वो तक्रीबन आपको 9700 को मिलता है यानि कि आपका army का वितन प्लस आपको counter insurgency का allowance army का वितन कितना है उसको उसके लिए आपको वीडियो देखना आई बटन में मिल जाएगी साथी आपको end screen में मिल जाएगी और link आपको description में मिल जाएगा वहाँ जे आप पुरा अपना calculation कर सकते हैं कि army में एक जवान का वितन कितना होता है प्लस उसमें counter insurgency का ये आप allowance जोड देंगे तो एक राष्टी रैफल के जवान की आप payment निकाल सकते हैं चलिया friends अब पांशों बताता हैं आपको राष्टी रैफल में जाते कैसे हैं क्या उसका eligibility और criteria होता है आपको बताना जाऊंगा कि RR में direct recruitment नहीं होती है और आप लोगों के बहुत सारे comments रहेते हैं कि सर हम राष्टी रैफल में कितने बार जा सकते हैं निकि service के duration में कितने बार जा सकते हैं लिए दोनों को मैं एकटा clear कर देता हूँ सबसे पहले आपको बताना जाऊंगा राष्टी रैफल में direct recruitment नहीं होता है यहां राष्टी रैफल में जाने के लिए आपको या तो इंडियन आर्मी की infantry या इंडियन आर्मी की core regiment या ardler या आर्मेंट में जाना जरूरी होता है तो इनके तुरूफर क्या होता है हर तक्रीबन regiment की कोई ने कोई आरार होती है और उनका एक fix रहता है कि इतनी vacancy percentage होता है उस percentage के अधार पे पोस्टिंग निकलती है तो उस पोस्टिंग के माध्यम से आप लोग आरार में आते हो और वहाँ पे आपकी तक्रीबन एक मैने की ट्रेनिंग चलती है जब आप ट्रेनिंग में पास कर जाते हो उसके बाद आप आरार के नुमाइंदे या आरार के soldier बन जाते हैं तो फ्रेंट्स ये चीज़ के लिए रोगी कि एक बार और जेशियूज में भी आपका नंबर पढ़ सकता है तो फ्रेंट्स ये तो ऑथन्टिक चीज़ है लेकिन कई बार ऐसी situation भी होते हैं कि एक जवान एकी rank में दो बार भी आरार काट लेता है आरार काट लिए काफी आपको फाइदे होते हैं लॉंग टर्मस में जैसे कि जैसे मानने जाए आप आरार में एज़े जवान आप पोस्टिंग गई थे लेकिन आपने प्रमोशन पाते बाते आप सुविदार मेजर बनगे या आप सुविदार बनगे तो retirement के time जो एक honoring यानिक जो मानक rank बिलता है मानक captain का rank या left trainer और captain का rank तो उसमें RR के point काफी माइने रहते हैं अगर आपने RR काटे होगी तो आपको points मलते हैं उन points के अधार पे आपको honorary मिलती है तो friends ये थी RR से जानकारी और RR का काम आपको बढ़ने बताई दिया RR से related गातक कमांडो को लेगे आप लोगे बहुत सारे कोमेंट्स आ रहे हैं कि सर गातक कमांडो को लेके एक detail brief के साथ वीडियो बनाईए तो अगली जो वीडियो आएगी वो आपकी आएगी गातक कमांडो के लिए तो तब तक दिज्जे अपने भाई को इजाज़त जैहन अंदे मातर हम भारत माता की जै